चैप्टर सात के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, ठीक है। चैप्टर सात अध्याय सात समाकलन इंटीग्रल्स, ठीक है। तो अवकलन के बाद काफ़ी स्टूडेंट को समाकलन थोड़ा सा टफ लगता है, उसकी एक वजह है, वो है अभ्यास। देखो अवकलन में क्या होता है, अवकलन में एक ही पैटर्न में सीधे सीधे सवाल चलते रहते हैं। अवकलन में ज़्यादा कुछ नहीं रहता है क्योंकि सवालों का जो पैटर्न रहता है वो एक जैसा रहता है और करने के लिए हमारे पास एक लिमिटेड चीज़ होती है, जबकि समाकलन में वहीं पर काफ़ी अलग अलग चीज़ें हो जाती हैं। तो समाकलन के लिए मेन है आपका प्रैक्टिस, ठीक है। अभ्यास ही आपको इसमें कंप्लीट तौर पे चीज़ों को सिखा सकता है। अगर आपने अभ्यास अच्छे से कर रखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। उदाहरण नंबर एक को रहने देते हैं, उदाहरण नंबर दो भी आपका ठीक है, उदाहरण नंबर तीन पे आ जाते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवालों की जब हम बात कर रहे हैं तो फिर आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट सवाल ही देखने हैं। उदाहरण नंबर तीन में हम लोग क्वेश्चन नंबर दो लगा लेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, तो इसको लगा लीजिएगा, इसको जरूर देख के जाइएगा, रिवीजन के तौर पे मैं बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसीलिए। अब हम बात करेंगे प्रश्नावली की, ठीक है। तो अब समाकलन ना बनने का सबसे बड़ा कारण है वो है प्रैक्टिस, क्योंकि यहाँ पर विविध प्रकार के सवाल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा अलग-अलग तरीके के सवालों को हम हैंडल करते हैं, अलग-अलग तरीके के सवालों को लगाते हैं। तो समाकलन उन्हीं से सबसे अच्छी तरीके से बन, बन सकती है जिन्होंने समाकलन को कई किताबों से लगाया हो। आप NCERT से लगाइए, इसके अलावा जो अलग-अलग किताबें आती हैं प्राइवेट पब्लिकेशन के अंतर्गत, अग्रवाल बुक आती है, बालाजी बुक आती है, हरस्वरूप शर्मा बुक आती है, नूतन प्रकाशन आती है, विद्या की किताबें आती है। तो अलग-अलग जो प्रकाशन होते हैं प्राइवेट, अगर उससे आप करते हैं समाकलन के लिए तो आपके लिए बेनिफिट वहाँ से आपको मिलता है। चलिए अभी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन के अंतर्गत यहाँ पर आप सीधे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर दस जरूर लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बारह लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे और आप लगाएंगे अठारह, इसके अलावा इक्कीस और बाईस, ठीक है। ये सवाल आपको सेवन पॉइंट वन में लगाने हैं। अब आगे बढ़ेंगे और समाकलन की विधियाँ, ठीक है, प्रतिस्थापन विधि, आंशिक भिन्न द्वारा और खंडशः समाकलन, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, उदाहरण देखते हैं। उदाहरण नंबर पाँचवें में, पाँचवें का आप तीसरा लगा लीजिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सवाल सरल है, ज़्यादा कोई कठिन सवाल नहीं है। और हम आगे बढ़ेंगे, उदाहरण नंबर छः देखेंगे, ठीक है। और उदाहरण नंबर छः के अंतर्गत आपका क्वेश्चन नंबर जो छठवें का दूसरा है इसको लगा लीजिएगा, और छठवें के दूसरे की तरह आपका तीसरा लगना है तो इसको भी लगा लीजिएगा, ठीक है। अब हम प्रश्नावली पर पढ़ते हैं, तो प्रश्नावली सेवन पॉइंट टू फटाफट ये देख लेते हैं। प्रश्नावली सात दशमलव दो के अंतर्गत हमको बहुत सारे सवाल दिए, इसमें आप लगाइएगा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तीसरा, पांचवा, और इसके अलावा चौदह सवाल लगा लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर चौदह और क्वेश्चन नंबर अठारह लगा लीजिएगा। अठारह के बाद आपका उन्नीस, बीस, इक्कीस, ठीक है, ये लगा लीजिएगा। फिर हम आगे बढ़ेंगे और इसमें आप लोग लगाइएगा कौन सा क्वेश्चन नंबर छब्बीस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस लगा लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर उनतीस लगा लीजिएगा, छब्बीस उनतीस। इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस की, क्वेश्चन नंबर चौंतीस लगाइएगा, पैंतीस लगा लीजिएगा, और फिर आपका ये बहुविकल्पी सवाल है अड़तीस और उनतालीस, इनको आप लगा लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे सेवन पॉइंट थ्री के लिए, ठीक है। तो इसमें तो एक ही उदाहरण है आपका, उदाहरण नंबर सात, तो उदाहरण नंबर सात का आप क्वेश्चन नंबर दो लगा लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और इसी सातवें के दूसरे के आधार पे आपका सेवन पॉइंट थ्री में सवाल दिए हैं, तो सेवन पॉइंट थ्री का सवाल आप लगा लीजिएगा, नन्ही मुन्नी सी एक्सरसाइज है, और इसमें आप दूसरा, तीसरा और छठवां ये सवाल लगा लीजिएगा, नन्ही मुन्नी नहीं, यहाँ पर ये छः सवाल दिए थे, नन्ही मुन्नी नहीं है, दो तीन छः लगा लीजिएगा, ये आपका उदाहरण नंबर सातवें के दूसरे की तरह है, ठीक है। इसके अलावा आप लोग सवाल लगाएंगे तेरहवां, ये लगाइएगा, तेरह के बाद आप लोग लगाइएगा बाईस, तेईस, चौबीस, ठीक है, तेईस, चौबीस, इन सवालों को लगा लीजिएगा अच्छी तरीके से, ओके, ठीक है। इसके बाद हम कुछ विशिष्ट फलनों के समाकलन और ये जो फॉर्मूले हैं, ये फॉर्मूले, इनको आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है और उन पर मैंने बहुत जोर दिया है, ठीक है ना। ये सभी फॉर्मूलों को आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आपको कौन-कौन से सवाल लगाने हैं। तो आप लोग उदाहरण के सवालों को बहुत सीरियसली लिया करिए और उनको अच्छे से आप लोग लगाया करिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग बात कर लेंगे और आपको सबसे पहले लगाना है उदाहरण नंबर आठ, दोनों ही सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है, ये आपके इंपॉर्टेंट सवाल हैं। इसके बाद उदाहरण नंबर नौ, इसके भी आप तीनों ही सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। और उदाहरण नंबर दस, इसको भी आप लगा लीजिएगा, ठीक है। उदाहरण नंबर दस की भी बात करें, यहाँ पर भी आप दोनों ही सवालों को लगा लीजिएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, उदाहरण नंबर आठ, नौ, दस लगाने से आपको एक्सरसाइज में ज़्यादा सवाल लगाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि उदाहरण नंबर आठ, नौ और दस के आधार पर ही आपके एक्सरसाइज सवाल है, तो आपका एक प्रकार से रिवीजन भी हो जाएगा। लेकिन फॉर्मूलों को आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिए। एग्जाम में अगर फॉर्मूले याद नहीं आ रहे और आपको पता है कि मुझे लगाना कैसे, लेकिन मुझे फॉर्मूला नहीं बनना, तो वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा दुख होगा कि मुझे फॉर्मूला याद नहीं आ पा रहा था अच्छे से और इसलिए वो सवाल छूट गया। तो सेवन पॉइंट फोर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप सीधे सीधे आइए और क्वेश्चन नंबर सोलह, हम सेवन पॉइंट फोर के अंतर्गत हम लोग क्वेश्चन नंबर सोलह लगा लेंगे, ठीक है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर उन्नीस लगा लीजिएगा, सोलह, उन्नीस, और फिर हम लोग बहुविकल्पी सवाल को लगाएंगे MCQ चौबीस और पच्चीस, ये लगा लीजिएगा, ठीक है। चूंकि आपने उदाहरण नंबर आठ, नौ, दस लगाया है तो बाकी सारे सवाल आपसे अच्छी तरीके से बन जाएंगे। सेवन पॉइंट फोर में हम सोलह, उन्नीस, चौबीस, पच्चीस लगा लेंगे, ठीक है।
फिर आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन की बात कर लेंगे और यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स पर बढ़ेंगे और इसमें हम लोग लगाएंगे उदाहरण नंबर 11 सबसे पहले, ठीक है, उदाहरण नंबर 11 लगाएंगे। देन हम लोग लगाएंगे उदाहरण नंबर आपका 14, ठीक है, ये रहा उदाहरण नंबर 14। तो इसको बढ़िया तरीके से लगाइएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है आपका, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल, उदाहरण नंबर 14 अच्छे से लगाइएगा। देन हम लोग आगे बढ़ेंगे और आप लोग इस सवाल को भी लगा लीजिएगा, उदाहरण नंबर 15, ठीक है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाएगा। उदाहरण नंबर 15 लगाएंगे। अब हम लोग प्रश्नावली पर बढ़ेंगे, ठीक है, प्रश्नावली पर आ जाइए। ये रही आपकी प्रश्नावली 7.5। सो एक्सरसाइज 7.5 की बात कर लें तो 7.5 के अंतर्गत आप लोग सवाल लगाएंगे तीसरा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, सातवां ये लगाइएगा। इसके अलावा आप लोग सवाल लगाएंगे सोलहवां, सोलह के बाद आप लोग सवाल लगाएंगे सत्रह, सवाल नंबर 17। इसके बाद आप लोग लगाइए 20 और 20 के बाद ये बहुविकल्पी सवाल आपका 22 और 23, ये सवाल आपको लगाने, ठीक है। 7.5 में आपको 3, 7, 16, 17, 20, 22, 23 ये सवाल लगा लीजिएगा। खंडसा समाकलन, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, ठीक है। चैप्टर नंबर 7 बहुत ज़्यादा बड़ा होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है ना। कैलकुलस का एक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है ये आपका, ठीक है। अवकलन दो शाखाएं हैं भाई कैलकुलस की, अवकलन और समाकलन। तो दूसरी शाखा में उदाहरण नंबर आपका यहाँ पर हम लोग बात करेंगे उदाहरण नंबर 18, ठीक है। हाँ भाई, मोस्ट इंपोर्टेंट, एक नंबर में पूछे जाने वाले सवालों में से ये है एक मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, इसको जरूर जरूर से लगा लीजिए, बहुत ही सिंपल चीज़ है, ठीक है ना। हाँ, और मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से आपको समझाया है। उदाहरण नंबर 19 लगाइएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पर आप लोग 22 में आ जाइए। हाँ, तो उदाहरण नंबर 22 में आप लोग, उदाहरण नंबर 22 के अंतर्गत आप लोग पहला सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है, 22 में पहला लगा लीजिएगा, ये आपसे हो जाएगा। देन आगे बढ़ेंगे प्रश्नावली पर, तो 7.6 में बात कर लेते हैं, ठीक है। अब 7.6 के अंतर्गत देखो, खंडशः समाकलन की बात हो रही है, उदाहरण नंबर 18, 19, 22 में का पहला आपने लगा ही लिया है, ठीक है। तो 7.6 में आप लोग कौन सा लगाएंगे, चौथा लगाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट, मोस्ट इंपोर्टेंट भाई चौथा, ठीक है, चौथा। और इसके अलावा आप लोग लगाएंगे तेरहवां, तेरह के बाद चौदह, चौदह के बाद हम लोग बहुविकल्पी पर आ जाते हैं और आप लोग लगाएंगे 23 और 24, ठीक है, 23 और 24 ये लगाएंगे। इसके बाद ये जो फॉर्मूले बनते हैं, ये फॉर्मूले जो आपको दिए, इनको भैया अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये फॉर्मूलों को अच्छे से तरीके से ध्यान रखिए, integrals, integrals of some more types, ठीक है, ये आपका जो टॉपिक है इस पर हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, आपको कौन सा उदाहरण लगाना है, उदाहरण नंबर 23, ये आपको लगाना है, ठीक है। उदाहरण नंबर तेईस, उदाहरण नंबर हम लोग चौबीस लगाएंगे। कौन सा लगाएंगे हम लोग? उदाहरण नंबर चौबीस लगाएंगे। तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। देन हम प्रश्नावली पर बढ़ते हैं और प्रश्नावली में हम लोग सेवन पॉइंट सेवन के अंतर्गत आप छठवां सवाल लगाइएगा। छठवें के बाद हम लोग लगाएंगे बहुविकल्पी में दसवां और ग्यारहवां, ठीक है। अब चूंकि आपने उदाहरण नंबर तेईस चौबीस लगा रखा है तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सेवन पॉइंट सेवन में हम लोग छठवां, दसवां और ग्यारहवां लगा लेंगे, ठीक है। भैया निश्चित समाकलन, डेफिनेट इंटीग्रल, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। Most most very very most, very के साथ मोस्ट नहीं लगता, मुझे ये पता है, ठीक है, ग्रामर एरर है, लेकिन हम लोग कहेंगे कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। इसके सवाल बहुत ज़्यादा आते हैं और इसमें आपके इस सवाल से आपके दीर्घ उत्तरीय और लॉन्ग सवाल फंसते ही फंसते हैं। डेफिनेट है कि आपका यहाँ से डेफिनेटली डेफिनेट इंटीग्रल से, निश्चित ही निश्चित समाकलन से लॉन्ग के सवाल आपको आता ही आता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम योगफल की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन देखेंगे और ये सवाल, इसके सवाल आपको फॉर्मूले, आप फॉर्मूला याद है, एक दो सवाल लगा लीजिएगा, आपसे चीज़ें हो जाएंगी। बस फॉर्मूला याद रखना, मेन बात यहाँ पर ये होती है। योगफल की सीमा के रूप में सवाल आया है यूपी बोर्ड में, ठीक है, लास्ट ईयर ही आया था, तो इस उस सवाल को आप अच्छे से देखिएगा क्योंकि सवाल आपसे बनना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये छूट जाए। नन्ही मुन्नी एक्सरसाइज है, लेकिन इस पर मैंने बहुत ज़्यादा डिस्कशन किया है इस सेवन पॉइंट एट में, और बहुत से स्टूडेंट कह रहे हैं सर बिल्कुल कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आया? क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, कोई भी देखो ज्ञान ऐसे नहीं होता है कि छोड़ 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 के ज्ञान लिया जाता है, नहीं, मैं डीपली आपको बताता हूँ, मैं डीपली समझाता हूँ, इसीलिए समझाता हूँ ताकि भाई आप डीपली समझें, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट क्या करता है, आधा यहाँ से देखा, आधा वहाँ से देखा और बाकी का छोड़ दिया, पूरा देखता ही नहीं है, तो यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाती है। मेन प्रॉब्लम ये सेवन पॉइंट एट में मैंने एक एक क्वेश्चन को दो दो तरीके से बताया है, फिर भी स्टूडेंट कह रहा है समझ में नहीं आया। प्रॉब्लम कहाँ है? आपने पूरा अच्छे से देखा नहीं और आपने लगाया नहीं, प्रैक्टिस नहीं की। भाई प्रैक्टिस में एक परफेक्ट सेवन पॉइंट एट में आप दो सवाल तो लगा ही लीजिएगा, पहला और तीसरा, ठीक है, पहला और तीसरा, और ये जो तीसरा सवाल है ये बोर्ड में आया हुआ आपका, ठीक है, पहला और तीसरा आप लगा लीजिएगा हर हाल में, समझ लीजिए इस बात को, ठीक है। अब हम लोग बढ़ेंगे निश्चित समाकलन के सवालों पर और इसके अंतर्गत हम लोग बात करेंगे सबसे पहले बात उदाहरण नंबर अट्ठाईस की। तो उदाहरण नंबर अट्ठाईस में आप लोग तीसरा सवाल लगा लीजिएगा, उदाहरण नंबर अट्ठाईस में हम लोग तीसरा सवाल जरूर लगाएंगे, ठीक है। सेवन पॉइंट नाइन की तरफ बढ़ेंगे प्रश्नावली की तरफ, अब सीधे हम लोग रुख करेंगे सेवन पॉइंट नाइन का। तो प्रश्नावली सेवन पॉइंट नाइन के अंतर्गत हम लोग सवाल लगाएंगे कौन कौन सा, एक तो आप लगाइए सातवां, ठीक है, सातवें के बाद हम लोग सीधे बढ़ जाएंगे और इसमें हम लोग लगा लेंगे बीसवां सवाल नंबर बीस, और फिर ये बहुविकल्पी सवाल इक्कीस और बाईस, इन सवालों को हम अच्छी तरीके से लगा लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे अब, ठीक है। और इसके अंतर्गत हम लोग सबसे पहले उदाहरण लगाएंगे अपना उदाहरण नंबर तीस, ठीक है, उदाहरण नंबर तीस बढ़िया तरीके से लगा लीजिएगा आप, ठीक है, बढ़िया तरीके से लगाइएगा उदाहरण नंबर तीस। अब हम प्रश्नावली की तरफ बढ़ेंगे, तो प्रश्नावली सात दशमलव दस में नन्ही मुन्नी सी प्रश्नावली, इसमें आप सवाल लगा लीजिएगा पाँचवा, और फिर हम बहुविकल्पी सवाल पर आ जाते हैं, नौवां और दसवां, ये सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है। अब निश्चित समाकलनों के कुछ गुणधर्म, तो मेन आपका डेफिनेट इंटीग्रल यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। निश्चित समाकलन के some properties of definite integral करके यहाँ से आपका जो निश्चित समाकलन के गुणधर्म में वो स्टार्ट होते हैं, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पर बात कर लेंगे और उदाहरण नंबर पर पढ़ेंगे। ये प्रॉपर्टीज हैं, प्रॉपर्टी मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा रखी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कौन से उदाहरण की, उदाहरण नंबर बत्तीस लगाइएगा, ठीक है। उदाहरण नंबर आपसे बत्तीस लगना ही लगना चाहिए। देन आपको लगाना है उदाहरण नंबर तैंतीस, इंपॉर्टेंट सवाल है भाई, इंपॉर्टेंट सवाल है, लगा के ही जाएगा। उदाहरण नंबर तैंतीस, ठीक है ना। उदाहरण नंबर तैंतीस भैया, पैंतीस ये आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, ये सवाल आपको लगाना ही लगाना है। मैंने क्या कहा आपसे कि डेफिनेट इंटीग्रल के अंतर्गत आपके जो लॉन्ग में सवाल हैं वो वहाँ से आते ही आते हैं, तो आपको उनको सवालों को लगाना ही लगाना है, ठीक है। और उदाहरण नंबर छत्तीस इंपॉर्टेंट, ये भाई लगा के जाइएगा इनको, ठीक है। उदाहरण नंबर सैंतीस भैया मोस्ट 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 इंपोर्टेंट है, और ये थोड़ा सा ट्रिकी भी है, इनको आप अच्छे से लगाइएगा। इस सवाल को भैया जरूर से जरूर लगाइएगा, ठीक है। सेवन पॉइंट इलेवन पे आते हैं प्रश्नावली पर, ठीक है। सात दशमलव ग्यारह प्रश्नावली की बात कर लेते हैं, इसमें आपको सवाल लगाना है क्वेश्चन नंबर दो, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल भाई, जरूर से जरूर लगाइएगा इसको, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है दूसरा, ठीक है। फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे और आप लोग आपको लगाना है आठवां सवाल, ठीक है, आठवां लगा लीजिएगा। आठवें के बाद हम लोग बढ़ेंगे सोलहवें की तरफ, तो सोलहवां लगा लीजिएगा, सोलह सत्रह, ठीक है, ये सवाल लगा लीजिएगा। फिर बहुविकल्पी सवाल आपका बीस और इक्कीस, इनको सवाल को आपको लगाना है, ठीक है। अब आ जाती है विविध उदाहरण की बात, ठीक है। सो विविध उदाहरण में हम लोग बढ़ेंगे और आपको सबसे पहले लगाना है उदाहरण नंबर उनतालीस, ठीक है, ये लगाना उदाहरण नंबर उनतालीस, उनतालीस के बाद चालीस, ठीक है, ये लगाना है आपको। चालीस के बाद आपको लगाना है उदाहरण नंबर इकतालीस, इसको भी लगाना है आपको, ठीक है। इसके बाद हम लोग लगाएंगे उदाहरण नंबर बयालीस, भैया मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है आपका, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, इसको जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है। और ये सवाल लगाने, इस ये सवाल दो तरीके से भी आया, आप एक लिमिट करके भी, लिमिट की वैल्यू रख के या फिर जी, यहाँ पर लिमिट जीरो से वन रख के भी शायद पूछा गया है शायद, लेकिन कई बार ये पूछा गया है, एक बार बिना लिमिट के जैसे यहाँ पर दिया है बिना लिमिट के, और एक बार लिमिट रख के भी सवाल को पूछा गया है, ठीक है। सो उदाहरण नंबर बयालीस, उदाहरण नंबर बयालीस के बाद उदाहरण नंबर हमारा आपको कौन सा लगाना है भाई, उदाहरण नंबर पैंतालीस, भाई मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल, आहा हा प्यारा प्यारा सवाल, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल, प्यारा प्यारा बेहतरीन एक नंबर चीज, ठीक है। लॉन्ग में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं इस सवाल के आने के, बहुत ही ज़्यादा हैवी चांसेस हैं कि यहाँ से आपकी चीज़ें बन जाएं। उदाहरण नंबर पैंतालीस जरूर से जरूर लगा के जाइएगा, दो से तीन बार अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं विविध प्रश्नावली पर, ठीक है। सो विविध प्रश्नावली को आपको कौन सा सवाल लगाना है, क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये सवाल लगाने हैं आपको। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सातवां, ये सवाल लगाना है आपको, ठीक है। देन हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की, ये सवाल लगाना है आपको। ग्यारह के बाद आपको सवाल लगाना है बीस, बीस के बाद आप सवाल कौन सा लगाने वाले हैं, आप सवाल लगाने वाले हैं अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद आप सवाल लगाएंगे उनतीस, उनतीस के बाद आप सवाल लगाएंगे भाई बत्तीस, ठीक है। ये वाला सवाल मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट बत्तीस नंबर, ठीक है। देन हम लोग लगाएंगे सवाल नंबर, अब आपके ये है बहुविकल्पी सवाल इकतालीस से चवालीस तक MCQ सवाल हैं, तो आप इनको लगाएंगे इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस और चवालीस। तो चैप्टर नंबर सात के अंतर्गत ये आपके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हो जाएंगे, इनको आपको लगाना है। और मैंने आपको डेफिनेट तौर पे कहा कि जो मैंने कहा है भाई ये एक दो तीन सवाल, दो तीन सवाल में मैंने कहा है बहुत जोर से आपसे कहा है कि भाई इन सवालों को जरूर से जरूर लगाना, तो उन सवालों को आप अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कीजिएगा और बिल्कुल भी उनको ढिलाई मत बदल बरतिएगा, बहुत बढ़िया तरीके से मेहनत करके जाइएगा, अच्छी तरीके से फोड़ के आइएगा, बस मज़ा आ जाए। और मैं चाहता हूँ कि बाद में एग्जाम आने के देने के बाद आप कहें कि हाँ सर आपने कहा वो सही हुआ। मैं बहुत ज़्यादा आपको फोर्स नहीं करूँगा कि आप ऐसा ही करो, लेकिन आपको फील होना चाहिए। अगर फील हो रहा है कि मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ, मेरे द्वारा समझाया हुआ आपको फ़ायदेमंद हुआ, आपको यूजफुल रहा, तो मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि वो जो मोटिवेशन है, यार मैंने कुछ किया, मैंने आप लोगों के लिए किया, आपकी मदद की हर तरीके से, जितना मुझसे संभव, जितनी मेरी सामर्थ्य थी, जितनी मेरी हद थी, उसको पार करते हुए मैंने आपके लिए वो चीज़ की। तो फिर आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप मुझे वो चीज़ बताएं कि भाई आपने जो काम किया, जो भी थोड़ी बहुत मेरी इससे मदद हुई, मैं जो बहुत आपकी मदद कर पाया, वो आपको कैसी लगी, आपसे पेपर कैसा बना, ये मुझे ज़रूर बताइएगा। तो आपको NCERT बुक के अंतर्गत आपको कौन से सवाल लगा के जाने हैं। So most important question tick for chapter 7 integration समाकलन, ठीक है। और मैंने एक साथ लिख दिए हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और आप आसानी से किताब से इन क्वेश्चनों को लगा के जाएं। ये क्वेश्चन तो आपको लगा के ही जाने हैं। उदाहरण के बात कर लें तो उदाहरण में आप लगाना है तीसरे का दूसरा, पाँचवें का तीसरा, छठवें का दूसरा, तीसरा लगा लीजिए, सातवें का दूसरा। इसके बाद क्वेश्चन आठ, नौ, दस, ग्यारह, चौदह, पंद्रह, अठारह, उन्नीस, बाईस का पहला, तेईस, चौबीस, अट्ठाईस का तीसरा, तीस, बत्तीस, तैंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, पैंतालीस, ठीक है। और इसमें भी मैं आपको बता दूं ये तैंतीस से जो लाइन गई है पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस और पैंतालीस, ये भैया अच्छे से लगा लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है।
पहली एक्सरसाइज की बात करें, प्रश्नावली सात दशमलव एक में आप लगाएंगे क्वेश्चन दस, बारह, अठारह, इक्कीस, बाईस। फिर प्रश्नावली सात दशमलव दो में आप सवाल लगाइए तीन, पाँच, चौदह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, छब्बीस, उनतीस, चौंतीस, पैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, ये लगाइए। प्रश्नावली सात दशमलव तीन में आप सवाल लगाइए दो, तीन, छः, तेरह, बाईस, तेईस, चौबीस। प्रश्नावली सात दशमलव चार में आप सवाल लगाएं सोलह, उन्नीस, चौबीस, पच्चीस। प्रश्नावली सात दशमलव पाँच में आप सवाल लगाएं तीन, सात, सोलह, सत्रह, बीस, बाईस, तेईस। प्रश्नावली सात दशमलव छः में आप सवाल लगाइए चार, तेरह, चौदह, तेईस, चौबीस। प्रश्नावली सात दशमलव सात में आप सवाल लगाएं क्वेश्चन नंबर छः, दस, ग्यारह। प्रश्नावली सात दशमलव आठ में आप सवाल लगाइए पहला, तीसरा। प्रश्नावली सात दशमलव नौ में आप सवाल लगाएं सात, बीस, इक्कीस, बाईस। और प्रश्नावली सात दशमलव दस में आप सवाल लगाएं पाँच, नौ, दस। प्रश्नावली सात दशमलव ग्यारह में आप सवाल लगा के जाएं क्वेश्चन नंबर दो, आठ, सोलह, सत्रह, बीस, इक्कीस। विविध के अंतर्गत आप सवाल लगा लीजिए दो, तीन, सात, ग्यारह, बीस, अट्ठाईस, उनतीस, बत्तीस, इकतालीस, तैंतालीस, चवालीस। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो NCERT किताब से मैंने पिक किए हुए हैं, इनको आपको हर हाल में लगा के जाना ही। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड के लिए आखिर आप क्या पढ़ें, किस तरीके से पढ़ें ताकि आपके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आ सकें कक्षा बारह गणित के अंतर्गत। तो मेरी थ्योरी के हिसाब से आपको ये चीज़ें करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, अगर आप NCERT बुक से पढ़ रहे हैं तो NCERT बुक के अंतर्गत रिवीजन करने के लिए, देखिए रिवीजन का वक्त है ये, रिवीजन के लिए आपको मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए टिक लगवा दिए हैं, तो उस वीडियो के आधार पर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लीजिएगा वहाँ से NCERT बुक से, अगर आप NCERT बुक से तैयारी कर रहे हैं। और अगर आप किसी रेफरेंस बुक का, किसी प्राइवेट बुक का इस्तेमाल कर रहे हैं, किसी प्रकाशन का, अलग प्रकाशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो भी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अगर NCERT बुक का तैयारी कर रहे हैं तो फिर मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए टिक लगवा दिया है ताकि आप जल्दी से जल्दी रिवीजन कर सकें, तो वहाँ से वो देखिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई क्वेश्चन बैंक है, अब क्वेश्चन बैंक क्या होता है, तो क्वेश्चन बैंक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बुक होती है, ठीक है। इसे यूपी बोर्ड में यूपी बोर्ड में क्वेश्चन बैंक के नाम से जाना जाता है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की हमारे पास बुक होती है, इसे यूपी बोर्ड में क्वेश्चन बैंक के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसे राजस्थान में इसे आइडिया के नाम से जाना जाता है। तो अलग-अलग बोर्ड में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, आप उसको ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा आप अनसॉल्व्ड लगाएं, ठीक है। अनसॉल्व्ड लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि लास्ट ईयर के पेपर, ठीक है। अनसॉल्व्ड आप हर हाल में लगाएं। अगर आपके पास समय कम है तो कम से कम अभी अगर जितना भी आपका समय है तो एक पेपर तो आपको लगा के लगा के जाना ही है, ताकि आपको पता चले कि जो आपका पेपर आता है वो किस तरीके से आता है। और अगर आपके पास थोड़ा सा समय है तो कम से कम तीन से पाँच पेपर आप जरूर सॉल्व करके जाएँ। और जितने ज़्यादा आप पेपर सॉल्व करेंगे उससे उतना ही आपको एक्सपीरियंस होगा, आपको पता चलेगा कि पेपर किस तरीके से आता है, क्वेश्चन कहाँ से किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये ज़रूरी है। तो इतना आप कर लेते हैं और अगर थोड़ी सी आपको किस्मत अच्छी रही और पेपर आपका बहुत बढ़िया आ गया, ज़्यादा कठिन नहीं आया पेपर, क्योंकि कभी-कभी पेपर बहुत कठिन दे दिया जाता है, अगर पेपर सिर्फ मॉडरेट आया या थोड़ा सा स्लाइटली सिंपल आ गया तो आपको 100 आउट ऑफ 100 आने से कोई नहीं रोक सकता। इसके अलावा ये तो कोई किस्मत की बात, अगर थोड़ा सा सिंपल पेपर हो गया, लेकिन अगर आपने जी तोड़ मेहनत करी है, झोला छाप बोरा फाड़ के मेहनत करिए, तो फिर आपको 100 आउट ऑफ 100 लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये सारी मेरी एक थ्योरी है जहां पर आपको ज़रूरी है कि आप NCERT बुक में मेरे द्वारा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक लगाए हैं वो अच्छे से तैयार कर लें। इसके अलावा आप क्वेश्चन बैंक देख सकते हैं और आप अनसॉल्व देख सकते हैं। अनसॉल्व आप जरूर देखा करें लास्ट ईयर के पेपर, और वहाँ से आप तैयारी जरूर करें। खास बात ज़रूरी ये है कि आपने अपना सिलेबस किस तरीके से तैयार किया है, इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि सिलेबस आपको आपके बोर्ड के अनुरूप, जो आपके बोर्ड ने कम या ज़्यादा जो भी किया है उस अनुरूप आपने अच्छी तरीके से तैयारी की हो और आपके दिमाग में आपका सिलेबस ज़रूर हो। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिए ताकि जो भी नया वीडियो आपको मिले उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप अपनी वीडियो लेक्चर के साथ, अपनी क्लास के साथ अपडेटेड बने रहें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर में भी सर्च कर सकते हैं XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। लाइव क्लासेस के साथ साथ वहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ, नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो भी कुछ आपका डाउट हो आप अपने डाउट को उस व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू पूछ सकते हैं और अपनी क्यूरी को सॉल्व कर सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जरूर फॉलो करें। फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएंगे। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो उनको आप फॉलो जरूर कर सकते हैं। वहाँ पर हमें मिलेंगे अगली वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।